हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग हमेशा की तरह स्वस्थ और मस्त हैं। दोस्तों, मैं पीके मिश्रा, आपका एसएसटी एडुकेटर, आपका LETS SCORE100 में welcome करता हूं। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो भूदान एंड Gramdan के बारे में है। और दोस्तों, ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस टॉपिक से 1 मार्कर, 2 मार्कर एंड 3 मार्कर आने की, क्वेश्चंस के आने की पॉसिबिलिटी बहुत ही ज्यादा होती है। आइए इसी के साथ हम इसे शुरू करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या कुछ है। तो आज का हमारा टॉपिक है भूदान एंड Gramdan, राइट। भूदान, भू मीन्स क्या होता है? Land, right. Bhoodan means land donation. और दूसरा क्या है? Gramdan. ग्राम मीन्स विलेज, दान मीन्स डोनेशन। तो village donation and land donation. आइए देखते हैं ये village donation and land donation कौन कर रहा है और किसको मिल रही है, है ना। चलिए, राइट। और एक चीज इससे पहले इस पे जो, जैसे मैंने बोला कि 1 मार्कर, 3 मार्कर और 2 मार्कर क्वेश्चन आ सकते हैं, इसमें 3 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं हमारे। वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या हो सकते हैं? पहला ये हो सकता है कि what do you know about Bhoodan movement या Gramdan मूवमेंट। एंड तीसरा क्वेश्चन जो हमारा 3 मार्कर हो सकता है वो ये हो सकता है डिस्कस ब्लडलेस रेवोल्यूशन और एक्सप्लेन ब्लडलेस रेवोल्यूशन। इस तरह से क्वेश्चन हो सकता है। तो आइए देखते हैं। तो हमारा पहला पॉइंट है भूदान। हम लोग पहले पढ़ेंगे महात्मा गांधी डिक्लेयर्ड विनोबा भावे। इसमें हमारे देश की, हमारी कंट्री की, इस टॉपिक में हमारी कंट्री की दो फेमस पर्सनैलिटीज हैं। एक तो Mahatma Gandhi, father of the nation, दूसरे विनोबा भावे, जिनको भूदान एंड Gramdan मूवमेंट के लिए जाना जाता है और वो उनको भारत रत्न भी मिला है उनके कंट्रीब्यूशन, सोसाइटी में उनके कंट्रीब्यूशन के लिए, राइट। तो देखते हैं, Mahatma Gandhi declared Vinoba Bhave as his spiritual heir. अब आप लोग कहेंगे सर स्पिरिचुअल एयर क्या होता है? जैसे कि एयर मीन्स क्या होता है? उत्तराधिकारी। जैसे आप लोग या मैं अपने फादर से जो प्रॉपर्टी या जो व्हाटएवर we inherit, हम लोग अपने फादर के या अपने पेरेंट्स के, अपने एंसेस्टर्स के हम लोग क्या है? एयर हैं, राइट। लेकिन यहाँ पे प्रॉपर्टी के एयर नहीं है, ये क्या है? स्पिरिचुअल। तो स्पिरिचुअल मतलब क्या हुआ? गांधी जी की जो फिलॉसफी थी या गांधी जी की जो आइडियल्स थे, वो इन फिलोस गांधी जी की फिलॉसफीज एंड आइडियल्स से ये आचार्य विनोबा भावे बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस थे, बहुत ज्यादा प्रभावित थे। इसीलिए गांधी जी और गांधी जी के साथ ज्यादा से ज्यादा रहने की कोशिश करते थे उनको, इसीलिए गांधी जी ने विनोबा भावे को अपना स्पिरिचुअल एयर डिक्लेयर करा। नाउ दूसरा point, he also participated in satyagraha, right, as one of the foremost. ऐसा नहीं था कि सत्याग्रह में मतलब ठीक है, एक ठीक है चले गए, वो बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेते थे। वे बहुत भी ज्यादा एंथुसियास्टिकली विनोबा भावे सत्याग्रह में हिस्सा लेते थे, पार्टिसिपेट करते थे, राइट।
तीसरा point, he was one of the votaries of Gandhi ji concept of Gram Swaraj. पहले समझते हैं कि ये ग्राम स्वराज क्या होता है। गांधी जी का सपना था कि इंडिया का हर विलेज, इंडिया का हर गांव अपने आप में सेल्फ रिलायंट हो और उनमें सारी सुविधाएं हों, राइट। इसीलिए आप लोगों को याद होगा जो हम लोगों का चैप्टर टू है फेडरलिज्म, उसमें हम लोगों ने पढ़ा है ना डिसेंट्रलाइजेशन, राइट। हर विलेज में हर तरह की सुविधा हो, विलेज अपने आप में एक एंटिटी हो, जो उसकी जरूरतें हो वो पूरा विलेज खुद कर सके, राइट। तो इस कॉन्सेप्ट महात्मा गांधी ने इतने समय पहले उस चीज को विजुअलाइज कर लिया था। तो इस गांधी जी के ग्राम स्वराज कॉन्सेप्ट को इन्होंने बढ़ चढ़कर, ये गांधी जी के ग्राम स्वराज का जो कॉन्सेप्ट था उसके बहुत बड़े सपोर्टर थे आचार्य विनोबा भावे। और इनफैक्ट when Gandhi ji का when Gandhi ji शहीद हुए उसके बाद इन्होंने आचार्य विनोबा भावे ने पूरी भारत का पूरे भारत को ट्रेवल किया और गांधी जी का जो आइडियल्स थे या गांधी जी की जो फिलोसफीज थे, जैसे कि नॉन वायलेंस, ट्रूथ एंड सत्याग्रह, इन सब के बारे में लोगों को जागरूक किया, right. So he was one of the votaries, votaries मतलब strong supporter Gandhi ji concept of Gram Swaraj. चौथा, after Gandhi ji martyrdom Vinoba Bhave undertook, ध्यान दीजिए आप लोग, अंडरटुक पदयात्रा, राइट। पैदल चल करके लोगों के ग्रुप, मतलब पैदल उस समय तो ना ट्रांसपोर्टेशन की व्यवस्था भी नहीं थी, लेकिन अगर व्यवस्था भी होती तो because since he wanted to spread Gandhi ji ideals, तो लोगों के बीच गांव-गांव जाकर के लोगों के बीच में बैठ करके, है ना, गांधी जी के आइडियल्स को लोगों के बीच में डिस्कस करते थे। To spread Gandhi ji message covered almost entire country. अब आप लोग आ, कहोगे क्या सर उनके पास कोई काम ही नहीं था? उन्होंने अपना जीवन, आचार्य विनोबा भावे एंड उनकी वाइफ, इन लोगों ने अपना जीवन देश को समर्पित कर दिया था, राइट, देश के लोगों के लिए काम करते थे। पांचवा पॉइंट, वंस when, अब देखिए अब हमारा भूदान का कॉन्सेप्ट कैसे आया, बहुत अच्छी स्टोरी है, चलिए पहले स्टोरी डिस्कस करते हैं फिर पढ़ते हैं। हुआ क्या कि ये विनोबा भावे दौरे पर तो निकले थे पूरे कंट्री के, राइट, गांधी जी के फिलोसफी को, गांधी जी के आइडियाज को लोगों के बीच में स्प्रेड करना चाह रहे थे। तो उसी उसी ऑर्डर में क्या हुआ, उसी सीरीज में क्या हुआ कि गांधी जी, पहले ये आंध्र प्रदेश था, जो अपना ये जगह का नाम है कौन सा है ये, पहले ये आंध्र प्रदेश में था पोचमपल्ली, ये जो पोचमपल्ली आप लोग इसे याद कर लिए, पोचमपल्ली जगह पहले आंध्र प्रदेश में था, अब ये अपना किस में आ गया, आंध्र प्रदेश निकल के तेलंगाना बना है। ये एक तेलंगाना का या उस समय के आंध्रा के एक स्मॉल टाउन है, राइट। जब ये पोचमपल्ली में किसानों के बीच बैठ के बातचीत कर रहे थे तो दो, दो तीन गरीब किसान आए, लैंडलेस लेबरर आए, उनके पास बिल्कुल जमीन नहीं थी। उन्होंने कहा कि चूंकि ये इन्फ्लुएंशियल पीपल थे, जैसे आज के बड़े बड़े लीडर्स इन्फ्लुएंशियल होते हैं, उनको लगा कि अगर शायद विनोबा भावे से बोलूंगा तो कुछ मदद हो जाए हमारी, तो उनके पास गए फार्मर्स, लैंडलेस फार्मर्स थे, तो उन्होंने कहा कि सर अगर हमें कुछ, साहब अगर हमें कुछ ज़मीन मिल जाती तो हम लोगों की कुछ जीविका चल जाती, बीवी बच्चे पल जाते, हम लोग काफ़ी परेशान हैं। तो विनोबा भावे ने तुरंत तो, तो उनको नहीं कोई आ, श्योरिटी दी, बट बोला कि ठीक है, जो भारत सरकार से हम लोग बातचीत करेंगे, अन्ना हजारे जैसे थे, आप समझ सकते हैं आज के अन्ना हजारे जैसे, या उनसे भी इन्फ्लुएंशियल, राइट, इसी तरह का कुछ, just to make you people understand. तो उन्होंने कहा कि ठीक है, भारत सरकार से बात करते हैं और आप लोगों को बताते हैं। तो उसी मीटिंग में जो पोचमपल्ली, जो उस समय का आंध्र प्रदेश था और आज का तेलंगाना है, स्मॉल टाउन, पोचमपल्ली में एक, एक फार्मर थे श्री रामचंद्र, राइट, श्री रामचंद्र, वो खड़े हुए, रेड्डी थे, श्री रामचंद्र रेड्डी, राइट, वो खड़े हुए और उन्होंने कहा कि भाई मेरे पास काफ़ी ज़मीन है, मैं चाहता हूं कि ये जो लैंडलेस पुअर फार्मर्स है मैं इनको दान करूंगा, राइट। ये पूरी कहानी, यानी उन लैंडलेस पुअर फार्मर्स का आचार्य विनोबा भावे के सामने अपनी बात रखना कि हमें ज़मीन चाहिए, और फिर विनोबा भावे का ये कहना कि ठीक है मैं भारत सरकार से बात करूंगा, और फिर जो मिस्टर रेड्डी थे उनका तैयार होना कि मैं अस्सी एकड़ जमीन जो लैंडलेस फार्मर्स हैं, पुअर फार्मर्स, मैं उनको दे दूंगा। इस पूरे इंसिडेंट को किस नाम से जाना जाता है? भूदान, यानी लैंड डोनेशन। अब आइए देखिए पॉइंट्स क्या क्या हैं। Once when he was delivering a lecture at Pochampalli in Andhra Pradesh, पहले आंध्र प्रदेश था, फिर से बता दूं पोचमपल्ली एक स्मॉल टाउन है, अब वो तेलंगाना में है। Some poor landless villagers demanded some land for their economic wellbeing. अब क्या हुआ, Vinoba Bhave could not promise it to them immediately कि हाँ हाँ तुम्हें मिल जाएगी, बट अश्योर्ड देम, यानी पुअर फार्मर्स को, talk to the government of India regarding provision of land for them if they undertook cooperative farming. अब एक कोऑपरेटिव फार्मिंग, कोऑपरेटिव फार्मिंग का टर्म आया। कोऑपरेटिव फार्मिंग क्या होती है? कोऑपरेटिव फार्मिंग में क्या होता है कि ढेर सारे छोटे छोटे फार्मर्स मिल करके आपस में रिसोर्सेज को पूल करते हैं, सो that वो अब जैसे अगर हर फार्मर अलग अलग सीड को बाय करने जाए या फर्टिलाइजर को बाय करने जाए तो उसको महंगा पड़ेगा, और ढेर सारे छोटे छोटे फार्मर मिल जाएंगे तो उनकी बल्क में बाय करेंगे तो उनको चीपर पड़ेगा, राइट। एंड उनकी जो प्रोड्यूस होगी वो बल्क में जब किसी मार्केट में आ, बेचने जाएंगे, they will be in a greater position to bargain, right. तो ये इसलिए जरूरी होता है कोऑपरेटिव फार्मिंग। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा है। ये आप लोग महात्मा गांधी जी से तो परिचित ही हैं, ये हमारे भारत रत्न आचार्य विनोबा भावे जी हैं। एंड ये देखिए, ये जो पोचमपल्ली में मीटिंग चल रही थी फार्मर्स की, ये आचार्य विनोबा भावे हैं, जहां पे आ, श्री रामचंद्र रेड्डी रेडी हो गए थे फार्मर्स को अपनी जमीन देने के लिए, और जिस इंसिडेंट को हम लोग भूदान के नाम से जानते हैं। आइए हम लोग नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं और अच्छे से समझते हैं कि क्या कुछ है इसमें। तो विनोबा भावे ने बोला कि ठीक है, भारत सरकार से बात करेंगे। तो सडनली देखिए, सडनली श्री रामचंद्र रेड्डी, श्री रामचंद्र रेड्डी, मिस्टर रेड्डी, ये साउथ के लोग रेड्डी टाइटल यूज करते हैं, right. Suddenly Shri Ramchandra Reddy stood up and offered, ध्यान दीजिए, 80 acres of land to be distributed among 80 landless villagers.
जो लैंडलेस विलेजर्स हैं 80 एकड़ जमीन, बहुत बड़े जमींदार रहे होंगे उस टाइम के, राइट। तो इस पूरी इंसिडेंट को भूदान मूवमेंट या भूदान के नाम से जाना गया। This act was known as Bhoodan. तो अगर ये क्वेश्चन आता है भूदान क्या था, तो या तो 2 नंबर में आएगा या तो 3 नंबर में आएगा। आई होप आप लोगों को समझ में आया। एंड अगर दोस्तों आप लोगों को समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक बटन मतलब लाइक भी जरूर करें वीडियो को, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। भूदान का हमारा कॉन्सेप्ट हो गया। अब हम ग्राम दान के कॉन्सेप्ट को समझते हैं। ग्राम मतलब क्या हुआ? विलेज। दान मतलब क्या? Donation. Now here villages will be donated to landless villagers. अब देखिए इंसिडेंट क्या होता है। विनोबा भावे ट्रेवल्ड, क्योंकि उनको पूरी कंट्री ट्रेवल करते, केवल आंध्र प्रदेश ही ट्रेवल थोड़ी करना था, और आगे गए और कहीं पहुंचे होंगे, ये जगह का नाम नहीं मेंशन है। Vinoba Bhave travelled and introduced his ideas widely all over India. अब क्या होता है, सम जमींदार, अच्छा जमींदार क्या होता है पता है, अब थोड़ा सा समझते हैं जमींदार। When India were under, when India was under British regime, तो सारे ब्रिटिशर्स को तो हिंदी आती नहीं थी, तो क्या करते थे, लैंड रेवेन्यू इकट्ठा करने के लिए। अच्छा उस समय इतनी फैक्ट्रीज वगैरह नहीं होती थी कि, आ, कि गवर्नमेंट को बहुत इनकम हो जाए, राइट। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या किया कि एक जमींदार को अपॉइंट किया भैया ये 5 गांव आपके हैं और इन 5 गांव की जितनी जमीन है उस पर जो फार्मर्स Agriculture करेंगे मुझे आप लैंड रेवेन्यू कलेक्ट करके देना और थोड़ा बहुत आप भी रख लेना, राइट। अब जब ब्रिटिशर चले गए तो सारी लैंड वो सारे जमींदार की हो गई। अब ऐसी सिचुएशन हो गई कि एक जन के पास तो 80, 80 एकड़, 100 एकड़, 200 एकड़ लैंड है और किसी के पास कुछ भी नहीं है, राइट। तो समझते हैं ये। तो जमींदार कई गांवों के मालिक हुआ करते थे, कई गांवों के जमीनों के मालिक हुआ करते थे। सम जमींदार, जमींदार को और भी क्या बोलते हैं, owners of many villages offered to distribute some villages among the landless. अब देखिए आचार्य विनोबा भावे बहुत रेस्पेक्ट कमांड करते थे, right. And this act was known as Gramdan. तो भूदान आप लोगों ने देख लिया, श्री रामचंद्र रेड्डी, पोचमपल्ली, पहले का आंध्र प्रदेश, आज का तेलंगाना। एंड uh, उसके बाद सम जमींदार ने जब अपने विलेजेस को डोनेट कर दिया लैंडलेस फार्मर्स के बीच में, तो इसको क्या बोला गया, ग्रामदान। एक्चुअली उसमें गांव, उस उस पर्टिकुलर गांव में जितनी खेती योग्य जमीन थी, यानी जितनी you know cultivable land थी, उसको डोनेट कर दिया कि भाई ठीक है जो लैंडलेस है उनमें बांट दो, तो इसको क्या बोला गया, ग्रामदान। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाउ एवर, अब देखो इसमें आ, कुछ लोगों का यह कहना था कि, अब बात सही भी है, गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लैंड रिफॉर्म्स इंप्लीमेंट किया था, तो उसमें क्या था कि एक लैंड सीलिंग एक्ट आया था। उसमें यह व्यवस्था थी कि जितने भी फार्मर्स हैं इंडिया में, वो अगर 5 लोगों की फैमिली है तो वो कल्टीवेबल लैंड यानी जिसपे इरिगेशन किया जा सके, इरिगेशन की जो लैंड होगी वो पांच लोगों की फैमिली पे टेन, टेन हेक्टेयर से, टेन हेक्टेयर से लेकर के 27 हेक्टेयर तक खेती योग्य जमीन रख सकते हैं, यानी जिसपे कल्टीवेशन हो सकता है, और 35 हेक्टेयर से 54 हेक्टेयर तक नॉन कल्टीवेबल लैंड जैसे जिसमें जिसपे खेती वेती नहीं होती उतना रख सकते हैं। अगर उससे ज्यादा है यानी 10 से 27 कल्टीवेबल लैंड और मतलब 10 हेक्टेयर से लेकर 27 हेक्टेयर तक, 10 हेक्टेयर से लेकर के 27 हेक्टेयर तक कल्टीवेबल लैंड होनी चाहिए, और 35 से लेकर 54 हेक्टेयर तक मतलब ऐसी लैंड जिसपे इरिगेशन नहीं हो सकती या कल्टीवेबल लैंड नहीं है उतना रख सकते हैं। अगर उससे ज्यादा है तो गवर्नमेंट क्या करेगी, उसको ले लेगी और लैंडलेस लोगों में बांट देगी। तो ये भी कहा जाता है कि कुछ ये जमींदार लोग डर गए थे और इस लैंड सीलिंग एक्ट के डर से उन्होंने लोगों के बीच में बांट दिया। तो जो भी हो, लेकिन फ-, जो जो लोग लैंडलेस थे उनका फायदा तो हुआ, चाहे गवर्नमेंट ने कराया हो चाहे उन्होंने खुद अपनी मर्जी से दिया हो, फायदा तो हुआ उनका, है ना। So however many land owners chose to provide some parts of their land to the poor farmers due to the fear of land ceiling act, right? अब ये जो हमारा भूदान हुआ और Gramdan हुआ, Bhoodan और Gramdan के इंसिडेंट को कलेक्टिवली दोनों को ब्लडलेस रेवोल्यूशन के नाम से जाना जाता है। आप लोग देख सकते हैं this Bhoodan and Gramdan movement initiated by Acharya Vinoba Bhave, जो कि भारत रत्न भी थे, also known as the bloodless revolution. Bloodless revolution मतलब Gramdan एंड Bhoodan दोनों को कलेक्टिवली अपने आप में बहुत बड़ा रेवोल्यूशन था कि अपनी इतनी बड़ी बड़ी प्रॉपर्टीज लोग विलिंगली दे रहे थे, लोगों की हेल्प हो रही थी। यहां आप लोग देख भी सकते हैं Gramdan, Gramdan the land revolution of India, right, ये आचार्य जी हैं विनोबा भावे जी, and Bhoodan movement bloodless revolution, right. दोस्तों आई होप आप लोगों को ये वीडियो, आ, समझ में आया। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं ये लेक्चर कैसा लगा। Thank you so much.